हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। आपके सामने यहाँ पे दो नंबर्स दिखाई दे रहे हैं, बहुत ध्यान से ही दोनों नंबर्स को देखिए। आज की जो टॉपिक है बहुत अच्छी रहेगी उन लोगों के लिए जो लोग अक्सर ये जानना चाहते हैं कि सामने वाला इंसान आपके बारे में क्या सोच रखता है। अब वो इंसान आपका लव पार्टनर भी हो सकता है, आपका लाइफ पार्टनर भी हो सकता है, कोई भी हो सकता है, ठीक है। तो ये आपके ऊपर है, आप किसी के लिए भी देख सकते हैं। आपके सामने यहाँ पे दो नंबर्स दिखाई दे रहे हैं, फर्स्ट सेकंड। दोनों नंबर को बहुत ध्यान से देखिए और उस इंसान के बारे में सोचिए जो इंसान आपके मन में है, जिसके लिए आप ये जानना चाहते हैं कि वो आपके लिए क्या सोचते हैं, उनके मन में आपके लिए क्या है, कैसी फीलिंग है, कैसी थी, कैसी है और कैसी रहेगी, ठीक है। और क्या है जो आप में खास है उनके लिए और आप, ठीक है, जो भी है, ठीक है, क्योंकि रीडिंग में देखेंगे, क्योंकि रीडिंग में बहुत सारी बातें पता चलती हैं। कभी-कभी क्या होता है ना कि हम जो टॉपिक लेके चल रहे होते हैं वो टॉपिक ना हो कि कुछ और हमें दिखता है, तो हम आपको वो बताते हैं, क्योंकि यहाँ जो भी होगा सब आपके सामने होगा, आपके सामने कार्ड्स निकाले जाते हैं। तो मैं नहीं बता सकती हूँ कि जो हम टॉपिक लेके चल रहे हैं वो तो हम देखेंगे ही देखेंगे, लेकिन अगर कुछ और भी देखने को मिलता है तो वो भी देखेंगे, ठीक है। अब बहुत सारा समय आपको हम यहाँ पे नहीं देख सकते हैं, आप चाहें तो वीडियो को यहाँ पे रोक सकते हैं और रोकने के बाद आप प्रार्थना करें ईश्वर से कि आपसे ये कार्ड्स जो हैं, आज की जो रीडिंग है वो कनेक्ट हो और आप जान पाएँ कि जो इंसान के बारे में आप सोच रहे हैं उनके मन में आपके लिए क्या है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले हम फर्स्ट नंबर। तो जिन लोगों ने भी पहला नंबर चुना है, पहले नंबर के कार्ड को चुना है ये जानने के लिए कि सामने वाला इंसान आपके बारे में क्या सोच रखते हैं। तो जिनके लिए भी आप देख रहे हैं इस वीडियो को देखिए, लेकिन ध्यान रखें कि ये एक तरह की जनरल रीडिंग है। अगर आपको किसी भी पल ये लगे कि ये आपके लिए नहीं है तो आप सेकंड नंबर के कार्ड की रीडिंग को सुन सकते हैं। अगर फिर भी आपको लगता है कि दोनों ही कार्ड्स की रीडिंग आपके लिए नहीं है तो आप इस टॉपिक को और भी ज़्यादा मेरे प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं, क्योंकि इस टॉपिक पे मैंने बहुत बार वीडियो बनाया है और आज हम फिर बना रहे हैं, ठीक है। आइए देखते हैं जिसके बारे में भी आप सोच रहे हैं वो इंसान आपके बारे में क्या सोच रखते हैं।
तो ये जो भी इंसान है जिसके लिए अभी आप सोच रहे हैं, पहले तो मैं आपको ये क्लियर कर दूं कि ये जो पर्सन है आपका लव पार्टनर है, या तो फिर आपका इनके साथ ब्रेकअप हो चुका है, लेकिन इनका और आपका रिश्ता जो है वो एक रिलेशनशिप वाला है, एक प्यार वाला है, मोहब्बत वाला है। ये एक हस्बैंड वाइफ वाला भी है जिसमें एक इंसान ये चाहता है कि आप उनके लाइफ पार्टनर बने। हो सकता है बहुत सारे लोग के साथ कि डिवोर्स हो चुका हो, ये भी हो सकता है। तो लेकिन ये जो है ना दोस्त के लिए नहीं होगा। अगर आपने ये वीडियो देख रहे हैं और ये आपने पहला नंबर चुना है तो ये आपके पार्टनर हैं, ठीक है। तो ये इंसान जब ये ऐसा इंसान होगा कि आपको बहुत पसंद करता होगा और आप इनकी तरफ उतना ज़्यादा अट्रैक्ट नहीं होंगे। आपको वो इंसान दोस्त के हिसाब से पसंद होगा, एक लव पार्टनर के रूप में आपने कभी सोचा नहीं होगा इस इंसान के बारे में, और शायद इसी वजह से ये इंसान कभी भी आगे आके आपसे ये बात कभी भी नहीं कहें कि हम आपको बहुत पसंद करते हैं। तो ये इंसान के अंदर कहीं ना कहीं आपको खोने का डर है, हमेशा से रहा है, स्टार्टिंग से ही रहा है। जब आपको ये हो सकता है जब आपको इन्होंने प्रपोज किया हो तब भी आप इनका इनके लिए कंफ्यूज हैं कि आप इनको एक दोस्त के हिसाब से देखते हैं, लेकिन आपको वो इंसान एक पार्टनर के रूप में देख रहा है, एक लव पार्टनर के रूप में देख रहा है। ये इंसान हमेशा डाउट में रहा है, इन्हें लगा है कि आप हमेशा इनको नहीं चॉइस करेंगे, आप किसी और को चुनेंगे, उनके लिए नहीं चुनेंगे उनको, ठीक है, उनके हिसाब से डिसीजन नहीं होगा। प्रेजेंट टाइम में ये इंसान आपको सोचते हैं अपने लिए, अपने लाइफ का सबसे बड़ा एक ड्रीम सोचते हैं, वो आप में ही सारी खुशी देखते हैं। जैसा कि पास्ट रहा है उनका, वैसे ही प्रेजेंट भी उनका है। आपका इंतज़ार कर रहे हैं, आपका वेट कर रहे हैं, आपसे शादी करना चाहते हैं। इन फ्यूचर वो आपको अपनी वाइफ देख रहे हैं, आपको अपना हस्बैंड देख रहे हैं, ठीक है। तो जो भी है मेल फीमेल अपने हिसाब से आप चेंज कर लीजिएगा, ठीक है। <coughs> सॉरी। तो ये इंसान जो है ना एक ट्रू फीलिंग को दिखा रहा है, ठीक है। अब ये प्यार कैसा हो भी हो, लेकिन दोस्ती है और एक रिस्पेक्ट है आपके लिए बहुत ज़्यादा। ये इंसान एक ड्रीम की तरह है आप इनके लिए, ठीक है। आपके साथ शादी करना इनका सपना है, हमेशा से रहा है और हमेशा कोशिश रहती है कि आपके साथ एक अच्छा रिश्ता बने, आपके साथ शादी हो इनकी, ठीक है। आपके साथ फैमिली को ये इमेजिन करते हैं। देखिए अब जो आज का टॉपिक है कि वो इंसान आपके बारे में क्या सोचता है, टॉपिक तो यही था। ये रिलेशनशिप मुझे एक प्यार वाला दिख रहा है, तो जिन लोगों ने भी पार्टनर के लिए देखा है उनके लिए बिल्कुल कनेक्ट होगा। जिन्होंने दोस्त के लिए देखा है या फिर किसी ऐसे इंसान को देखा जहाँ पर लव रिलेशनशिप नहीं है, तो ये आपसे कनेक्ट नहीं होगा। ये इंसान की फीलिंग बहुत सच्ची है, ट्रू लव है या नहीं है ये तो आपको तब पता चलेगा जब आप इनके साथ रिलेशनशिप में रहेंगे। लेकिन हाँ, एक एक सोलमेट कनेक्शन महसूस करते हैं आपके साथ, एक लव रिश्ता रखना चाहते हैं, एक होता है ना जैसे गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड वाला, हस्बैंड वाइफ वाला, ये रिश्ता ये रखना चाहते हैं। अभी आप किस तरीके से इनको देखते हैं ये आपके ऊपर है, लेकिन ये आपको अपने लाइफ पार्टनर के रूप में देखते हैं। आपको खोने से डरते हैं, हर कोशिश करते हैं कि आप उनके साथ हों, आप आप उन्हें पसंद करें, आप उनको उनको चॉइस करें, उनको चुनें। तो ये सारी फीलिंग है। लव एक रिश्ता है, रिश्ता प्यार वाला रिश्ता है यहाँ पे है, ठीक है। उम्मीद करते हैं कि आपको रीडिंग पसंद आई होगी। देखिए, हो सकता है कि आपने किसी दोस्त के लिए देखा हो या फिर किसी इंसान के लिए देखा होगा, लेकिन यहाँ पे देखिए, अगर आपने किसी भी इंसान के लिए देखा है इसको, अगर आपका वो लव पार्टनर नहीं है तो वो इंसान भी कहीं ना कहीं आपको पाना चाहता है। वो एक अच्छे दोस्त के रूप में पाना चाहता है, एक अच्छे फ्रेंड, दोस्त, जो भी हो समझिए, लेकिन वो आपको पाना चाहता है, आपको खोने से डरता है। ये इंसान आपके साथ रिश्ता रखना चाहता है सारी उम्र के लिए, चाहे वो दोस्ती का रिश्ता हो, फिर वो चाहे रिलेशनशिप हो, लव वाली, ठीक है। हम्म तो हम आ गए हैं सेकेंड नंबर। तो जिन लोगों ने भी सेकेंड नंबर चुना है, तो हमने यहाँ पे कार्ड्स को थोड़ा सा मिक्स कर लिया, कार्ड <laughs> वीडियो को थोड़ा सा रोक के, क्योंकि बहुत ज़रूरी होता है कार्ड्स को मिक्स करना, लेकिन हम इतना टाइम नहीं ले पाते हैं रीडिंग के समय, क्योंकि अगर हम दस पंद्रह मिनट की वीडियो में अगर हम पाँच मिनट तक कार्ड को ही मिक्स करते रहे तो आपका समय भी बर्बाद होगा, तो आपको अच्छा नहीं लगेगा। इसलिए थोड़ा सा मैंने यहाँ पे वीडियो को रोका और आगे भी हम ऐसा ही कर, करेंगे। सोचा मैंने यही है कि कार्ड्स को पहले मिक्स कर लेंगे, फिर आपके सामने थोड़ा बहुत मिक्स होगा कार्ड। चलिए अब हमारे कार्ड्स अच्छे से मिक्स हो गए हैं। आज का जो टॉपिक है कि किसी के बारे में जो आप सोच रहे हैं वो इंसान आपके बारे में क्या सोच रखते हैं, आइए देखते हैं। देखिए, जिसके लिए भी आप ये देख रहे हैं ना, वो इंसान आपका कोई दोस्त होगा या फैमिली मेम्बर होगा या आपके लाइफ पार्टनर होंगे, जो भी होंगे, लेकिन इनकी जो सोच है ना आपको लेके बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं कहेंगे, बहुत ज़्यादा बुरी नहीं कहेंगे। सोच ऐसी है कि आप इनको बहुत रोकते हैं, हर चीज़ में रोकते हैं, अपने हिसाब से आप सोचते हैं हर चीज़, इनके हिसाब से नहीं सोचते हैं। इनके हिसाब से सोचेंगे तब आपको समझ में आएगा कि इनकी लाइफ कितनी डिफ़िकल्ट है। लेकिन आप एक ऐसे इंसान बने हुए हैं इनकी नज़रों में जिसे लगता है कि आप सब कुछ अपने हिसाब से करना चाहते हैं, हर फैसले अपने हिसाब से करना चाहते हैं, सब कुछ अपने हिसाब से आप थोपते हैं, जो इनके लिए बहुत परेशानी वाली बात हो जाती है, जिसकी वजह से ये काफ़ी चिंता करने लगते हैं, इनको एंजाइटी हो जाती है, तकलीफ़ होती है, रात को नींद नहीं आती है, आप परेशान करते हैं अपनी सोच इनके ऊपर थोप के, ठीक है। तो अब ये जैसा भी इंसान है वो ये सोच रखता है। हो सकता है कि आपने अपने बच्चों के लिए देखा हो, ठीक है, अगर आपकी शादी हो चुकी है तो ये भी हो सकता है कि आप अपने हस्बैंड के लिए देख रहे हैं, लाइफ पार्टनर के लिए देख रहे हैं, या अपनी वाइफ के लिए देख रहे हैं, जिसके लिए भी देख रहे हैं, उनकी सोच तो यही है कि आप एक ऐसे इंसान हैं। पहले इन्हें लगता था कि आप एक, ठीक है, अपने हिसाब से चीज़ों को करते हैं, अच्छी बात है, लेकिन अभी प्रेजेंट टाइम में इनको कुछ नहीं दिखता, बस यही दिखता है कि आप अपनी चीज़ों को थोपते जा रहे हैं और आप इनके ड्रीम को नहीं समझ रहे हैं, इनकी बात को नहीं समझ रहे हैं, इनके लिए रुकावट पैदा कर रहे हैं, इनकी सोच से इनको आगे बढ़ने नहीं दे रहे हैं, ठीक है। और इसकी वजह से इनका इन फ्यूचर ये परेशान भी बहुत ज़्यादा होंगे। तो आपके लिए एक एडवाइस है, ये इनकी लाइफ है, इनको इनकी लाइफ से जीने दें। आपकी लाइफ आपकी लाइफ है, आप अपनी लाइफ को अपने हिसाब से ले चलें। अच्छा बुरा क्या है सामने वाले को बता दें, अगर सामने वाले को समझ में आता है तो अच्छा है, नहीं समझ में आता है तो वक्त समझा देता है। तो बहुत ज़्यादा किसी की लाइफ को आपको हा-, अपने हाथ में लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये अच्छा नहीं होता है। जिसकी लाइफ है उसकी लाइफ को उसको जीने दें, जो भी कुछ होगा उसकी लाइफ में होगा। आप अच्छा बुरा उन्हें बताते रहें, वो नहीं समझते हैं ना समझें, उनको वक्त समझाएगा। अगर आप अच्छ-, सही भी हैं, और हो भी सकता है कि आप सही हो, क्योंकि हमारे आपके कार्ड सब नहीं देख रहे हैं, ठीक है, लेकिन आपके लिए बस यही एडवाइस है, जिसकी लाइफ है उसको आप हैंडल करने दें। अगर ये आपके बच्चे हैं तो आप उनको बस समझा सकते हैं, अगर ये आपके लाइफ पार्टनर है तो आप बस समझा सकते हैं, अगर आपका ये कोई दोस्त है तो आप उसे बस समझा सकते हैं, ठीक है। अगर वो समझते हैं तो अच्छी बात है, नहीं समझते हैं तो कोई बात नहीं, आप उनको उनके हाल पे जाने दें, वो खुद समझ जाएंगे आने वाले वक्त में, क्योंकि अभी जो इनकी सोच है वो आपके लिए अच्छी नहीं है। तो कहीं ना कहीं इसकी वजह से ये अपने आप को भी नुकसान कर रहे हैं, अपने आप को भी हर्ट कर रहे हैं, तो ये आपके लिए अच्छा नहीं है, ठीक है, कि आप किसी की लाइफ को इतना हैंडल मत करें कि वो इंसान परेशान हो जाए और काफ़ी हद तक एक जिसे हम कहते हैं एंजाइटी में चला जाए, ठीक है, डिप्रेशन जिसे आप समझ सकते हैं साधारण भाषाओं में, तनाव में चला जाए। तो उस तरीके से इनका जो एक अपना एक होता है ना, हर इंसान की अपनी एक पर्सनालिटी होती है, वो निकल के नहीं आ पाती है, एक उभर के नहीं आ पाती है। कहीं ना कहीं इंसान एक डीमोटिवेट होता रहता है और अपनी ही लाइफ में अपने आप को बंधा हुआ महसूस करता है, और हकीकत में ऐसा होता भी नहीं है, वो एक सोच होती है जो उसे बांध देती है, ठीक है। तो इसलिए किसी को बहुत ज़्यादा हैंडल करने की ज़रूरत नहीं है, जिसकी लाइफ है उसको हैंडल करने दीजिए, अच्छा बुरा आप बताते रहिए और बाकी सब ऊपर वाला तो देखते ही रहता है, ठीक है। जो भी होगा जैसा भी होगा, सबसे सबका भला चाहने वाला तो सबसे ऊपर बैठा है ना, तो वही है सब कुछ करता धरता, तो उनके ही हाल पे आप उनको छोड़ दें, ईश्वर सब देखते हैं, अच्छा बुरा जो भी होगा। तो यही सोच थी जो भी इंसान के लिए आपने ये देखा है।
अगर आपने लव पार्टनर के लिए भी देखा है तो कहीं ना कहीं एक अच्छी छवि नहीं है, तो ये छवि नहीं बननी चाहिए अगर लव रिलेशनशिप है तो, ठीक है, जिसमें एक इंसान एक इंसान को हैंडल कर रहा है, रोक टोक कर रहा है, तो इसे प्यार नहीं कहेंगे। ये एक तरीके का जहर है, स्लो पॉइजन, जो धीरे धीरे रिश्ते को ख़त्म कर देगा, ठीक है। तो अच्छा होगा कि आप अपने आप को समेटें, अपने आप को आप बस उतने तक ही आप रखें कि हाँ आप एडवाइस दे रहे हैं, सामने वालों को मानना है माने, नहीं मानना है ना माने, ठीक है। तो बस इतना सा होना चाहिए आपका, किसी के भी लाइफ में जब भी आप दखल दें तो इतनी ही होनी चाहिए, सबकी अपनी अपनी लाइफ है। उम्मीद करते हैं कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर मेरी कोई बात आपको अच्छी ना लगी हो तो मुझे माफ़ कीजिएगा। कार्ड्स में जो होगा वही बताना मेरा फ़र्ज़ है, मैं वही आपसे बताऊंगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye friends.